हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 29 दिसंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 29 दिसंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो डिटेल में समझाई गई है, अच्छे से बताई गई है, आप पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। रिवीजन पॉइंट भी रखा है मैंने, तो आप रिवीजन भी करते चलोगे वीडियो देखने के साथ साथ में। तो वीडियो अगर पसंद आएगी तो लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर अगर नए आए हो तो इसी तरीके के कॉन्टेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कल का क्विकली रिविजन करेंगे। आईआईटी कानपुर के साइंटिस्ट ने दोस्तों हृदय विशेषज्ञ से मिलकर के कृत्रिम हृदय तैयार किया है। अब इससे हार्ट के ट्रांसप्लांटेशन में इंडिया में भी अब काफी ज्यादा उपलब्धि मिलेगी। रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बन गए हैं अनिल कुमार लोहाटी। टेस्ट एटलस ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें बताया है दुनिया के बेस्ट फूड कहां कहां पर मिलते हैं। तो टॉप पर इटली है और भारत का स्थान इसमें पांचवा है। सीईबीआर ने एक रिपोर्ट जारी करके बताया है कि भारत 2035 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनेगा। और निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन ये दोनों ने राष्ट्रीय मुक्केबाजी स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीत लिया है। ये स्पर्धा मध्य प्रदेश में हो रही थी। स्वाति सिंह ने, स्वस्ति सिंह एक्चुअली में इनका नाम है, इन्होंने एकलव्य पुरस्कार जीत लिया है 2022 के लिए। चाइना और पाकिस्तान की बॉर्डर्स पर भारतीय सेना ने प्रलय मिसाइल तैनात करने की घोषणा कर दी है। पहले इंडियन एयरफोर्स के द्वारा, उसके बाद इंडियन आर्मी के द्वारा ये तैनात किए जाएंगे। एनडीटीवी में गौतम अडानी ने फाइनली 65% का टेक ओवर कर लिया है और ये टेक ओवर उनके जो फाउंडर्स थे एनडीटीवी के, उनके हिस्सेदारी छोड़ने के बाद हुई है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर एक भव्य स्मारक बनाया जाएगा मध्य प्रदेश के ग्वालियर में, क्योंकि ग्वालियर में ही इनका जन्म हुआ था। और अभी हाल ही में मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन को 11 साल की सजा सुनाई गई है भ्रष्टाचार के आरोप में लिप्त पाए जाने के कारण। ये टॉप 10 Current Affairs के वन लाइनर थे कल की वीडियो से, जिनका आपने एक मिनट में किया क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे हम लोग आज के Current Affairs की। पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाल ही में गृह मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान के नाम को बदलने की मंजूरी दे दी है। यहाँ पर स्थान को हो गया है, स्थान के नाम को, ठीक है ना, नाम बदला जाएगा। तो ये अभी हाल ही में गोरखपुर के मुंडेरा बाजार का नाम बदलने की घोषणा मिली, मंजूरी मिली है गृह मंत्रालय की। साथ ही साथ तेलिया अफगान जो कि देवरिया जिले का है, ये दोनों ही उत्तर प्रदेश के जिले हैं और उनके एक एक बाजार हैं, तो उन दोनों के नाम को बदलने की मंजूरी अब गृह मंत्रालय से मिल चुकी है। इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने अर्जी डाली थी गृह मंत्रालय के पास और होम मिनिस्ट्री ने फाइनली नेम चेंज करने को मंजूरी दे दी है। अब आप समझो इसका ऐतिहासिक पहलू भी है। एक तो जो ये मुंडेरा बाजार है उसका नाम बदल करके चौरी चौरा किया जाएगा। चौरी चौरा इसलिए क्योंकि गोरखपुर में ही चौरी चौरा कांड हुआ था, जहां पर जिस मार्केट में वो मुंडेरा बाजार के नाम से जाना जाता था, तो वहां पर अब इसे चौरी चौरा कहा जाएगा। एक्चुअली में चौरी चौरा जो कांड हुआ था उसमें बहुत सारी निगेटिविटी आ गई थी। निगेटिविटी बोले तो मतलब कि ऐसा पेश किया जाता था कि जैसे कि भारत के क्रांतिकारियों ने कुछ गलत किया हो, ठीक है, जबकि अगर देखा जाए तो वो अंग्रेजों के खिलाफ एक आंदोलन ही था। तो इस वजह से छवि सुधारने के लिए ये किया गया है, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि अभी आपको पता होगा ऐसे ही काकोरी कांड जो था, काकोरी कांड जो हुआ था, काकोरी कांड 1925 वाला, तो वो काकोरी कांड का भी नाम बदला गया है, उसका नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन किया गया है। तो ये भी सेम इसीलिए कि वो काकोरी कांड नहीं था, मतलब कांड के नाम से ना जानो, वो काकोरी ट्रेन एक्शन था जिसके तहत हमारे क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों को सबक सिखाया था, ठीक है। तो इसी के तहत ऐसे भी किया गया है यहाँ पर। और दूसरा एक और नाम है तेलिया अफगान, इसके पीछे की अलग कहानी है। एक्चुअली में ये देवरिया जिले में पड़ता है, देवरिया भी एक उत्तर प्रदेश का जिला है, और तेलिया अफगान का नाम बदलकर तेलिया शुक्ला किया गया है। तेलिया शुक्ला समझ करके आप ये मत समझिएगा कि ये अफगान का नाम बदलकर तेलिया शुक्ला किया जा रहा है। ये इसके पीछे की स्टोरी ये है कि अभी यहाँ पर ना केवल तेलिया अफगान गवर्नमेंट ऑफिसेज में ही नाम बन करके रह गया है, वहां पर लोग इसे तेलिया शुक्ला के नाम से ही इस मार्केट को जानते हैं, ठीक है। वहां पर स्थानीय स्तर के लोग जो है तेलिया शुक्ला के नाम से पहचानते हैं, तेलिया अफगान अब इतना ज्यादा यूज में नहीं होता है। तो इसी वजह से ये डिमांड बहुत दिनों से उठ रही थी और अब इसका नाम बदला जाएगा। तो दोनों की अलग-अलग कहानी है। फिलहाल जो मैंने आपको बुक दी हुई है उस बुक में भी यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पहला क्वेश्चन वही है नाम बदलने का, और वो भी उत्तर प्रदेश से ही। झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया था, तो इसका नाम वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन किया गया। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में देखो और भी नाम बदले, जैसे फैजाबाद का नाम अयोध्या किया गया, इलाहाबाद जिले का नाम प्रयागराज किया गया, मुगल सराय रेलवे स्टेशन ये भी पड़ता है, यही वाराणसी के आगे पड़ता है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में ही। इसका नाम बदल करके पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन किया गया, ठीक है। इसके अलावा भी यहाँ पर भी आप देखोगे कुछ और भी नाम बदले गए हैं। मैनपुरी के सैनिक स्कूल का नाम शहीद जनरल बिपिन रावत जी के नाम पर रखा गया। इसके अलावा भोपाल भोपाल का हबीबगंज रेलवे स्टेशन है, इसका नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन किया गया, ठीक है। बाय the way ये चीजें आपको राष्ट्रीय घटनाएं नाम के चैप्टर से हमारी बुक में मिलेगी, चैप्टर नंबर 16 पर, ठीक है। तो बुक जिन्होंने नहीं लिया है उसको जरूर लें, बहुत ज्यादा अच्छे से देखो, क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन की डिटेलिंग रहती है, इसके बाद उससे रिलेटेड रिवीजन पॉइंट रहता है, और ये सारी चीजें राज्यवार घटनाओं में रहती हैं। जैसे यहाँ पर उत्तर प्रदेश शुरू हुआ है तो उत्तर प्रदेश पहले रहेगा, फिर बिहार, फिर ये वगैरह वगैरह, मतलब सभी राज्यों का अलग अलग। तो साल भर की राज्यवार की घटनाएं एक जगह पर मिल जाती हैं। तो इससे आप अगर स्टेट स्पेशल कोई एग्जाम दे रहे हो तो उसमें भी आपको साल भर का Current Affairs कहीं और ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चीजें आपके लिए आसान हो जाती है। फिलहाल यहाँ पर आप रिविजन कर लिए हो, आगे बढ़ते हैं।
उत्तर प्रदेश की थोड़ा सा स्टैटिक जान लेते हैं लोकेशन के साथ। इंडिया के मैप में आप देखोगे उत्तर प्रदेश यहाँ पर है। उत्तर प्रदेश अपना बॉर्डर शेयर करता है उत्तराखंड से, हरियाणा से, हिमाचल प्रदेश से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, झारखंड से, बिहार से और छत्तीसगढ़ से भी। उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा आठ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश से बॉर्डर शेयर करता है। केंद्र प्रदेश में, केंद्र शासित प्रदेश में यहीं पर दिल्ली है और दिल्ली से भी ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा नौ राज्य कह सकते हैं एक प्रकार से इससे बॉर्डर शेयर करता है यूपी। यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ, बीजेपी पार्टी से, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल जी। और यहाँ पर अगर बात करें झीलों की तो गोविंद वल्लभ पंत सागर सबसे ज्यादा प्रचलित झील है और ये जरूर पूछा जाता है। इसके अलावा दुधवा नेशनल पार्क, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, पीलीभीत टाइगर रिजर्व, ठीक है, चंद्रप्रभा गेंद सेंचुरी, ये यूपी में ही है। इसके अलावा चरकुला, नौटंकी, रासलीला, रामलीला, धोबिया, थाली, पौता, झोरा, ये प्रमुख लोक नृत्य हैं यहाँ के। यहाँ पर विधानसभा की सीटें सबसे ज्यादा है 403 भारत में किसी भी राज्य की अपेक्षा। भारत में किसी भी राज्य की अपेक्षा की यहाँ पर जनसंख्या की भी ज्यादा है, इस वजह से जिले भी ज्यादा हैं, विधान परिषद ज्यादा है, लोकसभा भी सबसे ज्यादा है और राज्यसभा में भी सीटें सबसे ज्यादा यहीं से जाती हैं। इसके अलावा यहाँ के अगर राजकीय पशु की बात करें तो बारहसिंगा है, राजकीय पक्षी होता है सारस, राजकीय पुष्प होता है पलास और राजकीय पेड़ होता है अशोक। वीडियो अगर पसंद आए, डिटेल लगा करे तो लाइक जरूर कर दिया करो दोस्त, ठीक है, और शेयर जरूर करो। शेयर करने को मैं नहीं बोलता हूं तो आप लोग शेयर नहीं करते हो, तो प्लीज शेयर कर दिया करो वीडियो। अगला, एफएसएसएआई का मुख्य अधिकारी कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया? तो मुख्य कार्यकारी अधिकारी मतलब होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ। और food safety and security authority of India के नए सीईओ बन गए हैं अब कमला वी राव। तो कमला वी राव नए सीईओ होंगे, यहाँ पर आप देख पाओगे Ganji Kamala V Rao appointed as chief executive officer of FSSAI। ठीक है, तो ये भारतीय विकास पर्यटन विकास लिमिटेड के अभी तक मैनेजिंग डायरेक्टर थे, 1990 बैच के आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं। एफएसएसएआई के बारे में बात करेंगे तो 2008 में स्थापना हुई थी, राजेश भूषण इसके अध्यक्ष हैं यानी चेयरमैन हैं और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अगला, विज्ञान और अनुसंधान के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए किसको अटल सम्मान से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में प्रभु चंद्र मिश्रा जी को सम्मानित किया गया है विज्ञान और अनुसंधान यानी कि साइंस और रिसर्च के क्षेत्र में इनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए। ठीक है, तो अटल सम्मान से ये सम्मानित किए गए हैं नई दिल्ली में विज्ञान भवन में। आप यहाँ पर आर्टिकल भी देख पाओगे, द प्रिंट का है। तो इनको दोस्तों स्टेमलेस और पुनर्योजी चिकित्सा के से संबंधित इनका जो वो रहा है, कंट्रीब्यूशन रहा है, उसको देखते हुए इनको सम्मानित किया गया है। ये उससे रिलेटेड विभाग के अंतर्राष्ट्रीय संघ के अध्यक्ष भी हैं। इन्होंने एक बुक भी लिखी हुई है और बुक इनकी याद रखिएगा stem cell and Regenerative medicine in infertility, ठीक है, तो विज्ञान और अनुसंधान के क्षेत्र में फिलहाल इनको मिला है। अगला, हाल ही में किस राज्य का धर्मदाम भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना? तो दोस्तों अभी हाल ही में केरल में पड़ता है एक निर्वाचन क्षेत्र धर्मदाम। ये धर्मधाम जो है ना निर्वाचन क्षेत्र, ये पिनराई विजयन का है, पिनराई विजयन का है। पिनराई विजयन कौन है? ये केरल के हैं सीएम, ठीक है, चीफ मिनिस्टर हैं केरल के। तो इनका जो निर्वाचन क्षेत्र है ना, ये भारत का पहला ऐसा निर्वाचन क्षेत्र हो गया है जो पूर्ण पुस्तकालय से सुसज्जित निर्वाचन क्षेत्र है। मतलब बोले तो कि हर एक वहां पर ग्राम में, हर एक गांव में एक पुस्तकालय है। पुस्तकालय बोले तो लाइब्रेरी है। और आपको तो पता है केरल 100% साक्षरता दर वाला साक्षर राज्य है। तो 100% साक्षरता वाला, साक्षरता वाला पहला राज्य भी केरल बना था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है केरल का ही धर्मधाम। यहाँ पर पिनराई विजयन आपको दिख रहे हैं, ये सीएम भी है वहां के, ठीक है, वर्तमान में। अच्छा एक चीज और, ये सीएम किस पार्टी से हैं? सीपीआईएम पार्टी से। क्लियर है। अच्छा, इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन मैंने कुछ दिन पहले बताया था, अगर आप लोग को याद हो। झारखंड का जामताड़ा जिला जो है, इसका प्रत्येक ग्राम, ग्राम पंचायत में एक पुस्तकालय खुला हुआ है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक लाइब्रेरी होने वाला पहला देश का जिला कौन सा है, तो आप बताएंगे जामताड़ा जिला। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि प्रत्येक गांव में, हर एक गांव में एक पुस्तकालय वाला निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है पहला, तो भारत का एकमात्र निर्वाचन क्षेत्र है केरल का धर्मधाम, ठीक है, जो कि पिनराई विजयन का निर्वाचन क्षेत्र है। अब केरल की बात, केरल अगर आप देखोगे इंडिया के मैप में सबसे नीचे यहाँ पर है केरला, ठीक है ना, यहाँ पर ये जो है ये केरल है। और केरल की राजधानी होती है तिरुवनंतपुरम। केरल के सीएम है पिनराई विजयन और सीपीआईएम पार्टी से है, जैसे कि मैंने आपको बताया। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ पर झीलों हैं, झीलों के नाम है वेपनाड कायल, ठीक है, इडुक्की वन्यजीव अभ्यारण्य यहाँ पर है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क बड़ा पूछा जाता है। केरल को मसालों का मसालों का बगीचा कहते हैं। पलक्कड़ गैप यहाँ पर दर्रा है, थामा सरोरी है, ठीक है, इसके अलावा पाल घाट भी है, पाल घाट भी केरल में ही है। कथकली, ठीक है, प्रमुख यहाँ का है, मोहिनीअट्टम है। ओणम यहाँ पर नृत्य, ओणम जो है ये त्योहार मनाया जाता है, ओणम नृत्य फेमस होता है। क्लियर है। अच्छा, अब बात करेंगे केरल के रिवीजन की। जैसे अभी आपको पता होगा बारहवीं तक के स्टूडेंट के लिए ऑनेस्टी शॉप खोला गया था। किसने खोला था? केरल ने खोला था। केरल में ही पहला, केरल एक पहला ऐसा राज्य है जो अपना खुद का इंटरनेट सेवा शुरू किया हुआ है, खुद की इंटरनेट सर्विसेज। और केरल का ही एक गांव है पुल्लमपारा ग्राम पंचायत, ये देश का पूर्णतः डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत बना हुआ है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं केरल से रिलेटेड जो मैं आपका समय समय पर रिवीजन कराता रहता हूँ। केरल एक और राज्य है, एक और याद आ गया कि गोल्ड की कीमत जो है एक समान करने वाला ये राज्य है, और जबकि गोल्ड एटीएम लॉन्च करने वाला राज्य आंध्र प्रदेश बन, तेलंगाना बना था, मतलब हैदराबाद में लॉन्च हुआ था, ठीक है, गोल्ड एटीएम। और गोल्ड की एक समान समय, एक समान कीमत जो है पूरे राज्य भर में केरल में ही। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर विधानसभा, जिले, ये सब वगैरह आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगला, फोर्क्स इन द रोड, लेखक के पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों संजय बारू। संजय बारू की ये पुस्तक है, यहाँ पर आप देख पाओगे ये संजय बारू जी ने लिखा हुआ है। इन्होंने सी रंगराजन जी के ऊपर उनके संस्मरण के को इसमें बताया हुआ है। सी रंगराजन ये आरबीआई के 19वें गवर्नर थे, ठीक है, तो इनका ही एक संस्मरण है। इसके अलावा ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री रह चुके हैं सी रंगराजन, और संसद के सदस्य भी रह चुके हैं। तो इनका ये संस्मरण है। संस्मरण क्या होता है? देखो, एक होती है बायोग्राफी, ठीक है, एक होती है ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा, और एक होती है संस्मरण या कहें मेमोयर, मेमोयर। तो बायोग्राफी मतलब होती है जीवनी, जीवनी यानी किसी व्यक्ति के बारे में लिखा जाए, और ये जीवनी लिखता है कोई और, किसी और व्यक्ति के बारे में। एक होती है ऑटोबायोग्राफी, यानी बायोग्राफी ही हो, जीवन के बारे में ही हो, लेकिन वो ऑटो हो, ऑटो मतलब खुद से लिखी गई हो। तो आप समझो कि खुद से लिखी गई जो जीवनी है वो ऑटोबायोग्राफी है। तो इसमें वही व्यक्ति अपनी ही कहानी लिखता है जिसकी वो कहानी की वो पुस्तक होती है। एक होती है मेमोयर। मेमोयर क्या होता है? किसी एक व्यक्ति के द्वारा किसी एक पार्टिकुलर क्षण में, पार्टिकुलर समय में, अंतराल में जो घटनाएं होती हैं उसको याद करते हुए वो लिखता है, तो वो होता है संस्मरण। जैसे आपसे कहा गया कि आप मान लो एक बार कहीं पर यात्रा पर गए हुए हो, तो उस यात्रा का आप उस यात्रा वृत्तांत को आप लिखो, ठीक है। यहाँ पर यात्रा वृत्तांत भी निकल गया, ये भी एक टर्म होता है। फिलहाल आप उसको एक क्षणिक मात्र उस समय अंतराल के बारे में एक बुक में लिखते हो, तो वो होता है आपका संस्मरण। ऐसे यहाँ पर किया गया, ठीक है। जबकि बायोग्राफी में होता है पूरा पूरा डिटेल शुरुआत से लेके अंत तक, और ऑटोबायोग्राफी में ऐसे ही अपना शुरू से लेकर एक मेन मेन पॉइंट सब आप बताओगे। पेंगुइन ने इसे रिलीज किया है। कुछ और पुस्तकें हैं जो इस साल में आई हुई हैं, चर्चे में रही हैं, इनको हम लोग रिवाइज कर सकते हैं। ममता बियॉन्ड 2021 जयंत घोषाल की पुस्तक है, गांधी के हत्यारे धीरेन्द्र के झा लिखा, रतन एंड ए टाटा, रतन टाटा जी की ये ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है। The legend of Birsa Munda Tuhin Sinha ने लिखा। ऐसी बहुत सारी पुस्तकें आई थी इस साल जिनको आपको यहाँ पर छठे चैप्टर में मिल जाएगा बुक में। द फाउंडर्स, ठीक है, जिमी सोनी की पुस्तक है, the great tech game Anirudh Suri की पुस्तक है। अगला इंडियन बैंक ने किस राज्य में अपना प्रमुख कार्यक्रम एमएसएमई प्रेरणा लॉन्च किया? तो दोस्तों इंडियन बैंक ने अभी राजस्थान में अपना एक कार्यक्रम लॉन्च किया है एमएसएमई प्रेरणा। ये अपने तरीके का एक अनोखा और एक पहला इस प्रकार का एक प्रोग्राम है, एक कार्यक्रम है जो एमएसएमई के लिए डेडिकेटेड है। एमएसएमई बोले तो micro small and medium enterprises, ठीक है। तो ये चीज अभी एमएसएमई प्रेरणा इंडियन बैंक के द्वारा लॉन्च की गई है, जो छोटे लघु और सूक्ष्म माध्यम के जो व्यापारी होते हैं उनके लिए। तो एक सलाह कार्यक्रम होगा, सलाह टाइप का, ठीक है, और ये अपने तरीके का पहला पहल है। एमएसएमई मंत्री के बारे में बात करें तो नारायण राणे जी हैं। 1907 में स्थापना हुई थी इंडियन बैंक की, चेन्नई में हेडक्वार्टर है और सीईओ हैं शांतिलाल जैन, ठीक है। शांतिलाल जैन का नाम आप याद रखना है, आपको इंपॉर्टेंट है। अगला, हाल ही में किस देश में बम चक्रवात ने तबाही मचाई है? तो दोस्तों बम नाम का एक साइक्लोन आया हुआ है, ये नॉर्थ अमेरिका और कनाडा वगैरह में आया हुआ है, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको, या कहें कि हम लोग की नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में ये ज़्यादा तबाही मचाया हुआ है। तो ये अभी कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर्स पर टच किया है और काफ़ी भयंकर वहां पर तबाही मचा रहा है, ठंड के साथ तबाही मचा रहा है, ठीक है। एक तो वैसे ही सीजन ठंडी का चल रहा है और वहां पर बर्फबारी भी बहुत तेजी से हो रही है। तो बी और सी यहाँ पर आप ऑप्शन लगा देंगे कुछ इस प्रकार से। देखो रोड वगैरह भी जाम हो जाते हैं चौबीस चौबीस घंटों के लिए, ठीक है। तो बम साइक्लोन जो है ये फ्रीज कर दिया है नॉर्थ अमेरिका को। अब ये बम चक्रवात है, साइक्लोन है, ऐसे ही भारत की तरफ भी साइक्लोन आते हैं, लेकिन उनका नाम कुछ और रहता है। उनका नामकरण हिंद महासागर के जो भी देश हैं, ऐसे अपना ग्रुप बना हुआ है, तो हिंद महासागर में जो भी तूफान उठेंगे तो उसके आसपास जो भी देश हैं उन सबका जो ग्रुप है वो देश मिलकर के नाम डिसाइड करते हैं। और इसके लिए मैंने आपको बताया था कि तेरह देश हैं अपने ग्रुप में और तेरहों ने तेरह तेरह नामों की लिस्ट ऑलरेडी सेंड कर दी है। इसी पर पूरा बेसिस अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सबको मौका मिलता है, सब नाम रखते हैं। जैसे अभी के टाइम पर हम लोग बात करें तो अभी मॉन्ड्यूस नाम का एक आया हुआ था तूफान, मॉन्ड्यूस नाम का तूफान, इसको नाम दिया था यूएई ने, तो अभी हम लोग यहाँ पर हैं। इसके बाद मोछा नाम का तूफान आएगा जिसको यमन ने नाम दिया है। किसने कौन सा नाम दिया है ये पूछा जाता है। थाईलैंड के द्वारा नाम दिया गया था सितरंग, जो कि अभी कुछ दिन पहले आया था। आसानी तूफान ये आया था, इसको श्रीलंका ने नाम दिया था, ठीक है। जवाद जो है ये सऊदी अरेबिया ने नाम दिया था। तो मतलब अगला आने वाला तूफान मोचा होगा अपने यहाँ जो आएगा, इसके बाद वाला जो लिस्ट आएगा वो फिर से यहाँ से शुरुआत से शुरू होगा। बांग्लादेश जिसको नाम दिया है बिपारजय, ठीक है, बिपारजय। फिर तेज नाम इंडिया ने दिया है। इंडिया ने खास करके जो जो नाम दिया है उसको आगे के दो तीन नाम आप तो याद ही कर लो, जैसे कि व्योम, आग, ठीक है, और मुरासु, तेज, गति। तो गति तो आ चुका है, बल्कि आगे आने वाले में आपको याद रखना है। अगला देखते हैं, अच्छा, अपनी जो बुक आई है जिसके बारे में मैंने जिक्र किया, इसको आप अमेजन से ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देर मत कीजिए, समय बहुत कम बचा है। साल भर का कंटेंट आपको एक ही जगह पर मिल रहा है, आप साल भर का कवरेज पूरा प्राप्त कर पाओगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया ने किसके सम्मान में वार्षिक पुरस्कार का नाम बदलकर उनके नाम पर रखने की घोषणा की? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने अभी हाल ही में सेन वार्न के नाम पर उसका जो राष्ट्रीय पुरस्कार एक दिया जाता है, वार्षिक पुरस्कार दिया जाता है, उसको करने की घोषणा की है। सेन वार्न आपको पता है ऑस्ट्रेलिया के ये महान बॉलर थे और वर्ल्ड क्रिकेट में इनका काफी अच्छा खासा नाम था, लेकिन अभी इनका कुछ महीनों पहले निधन हो गया, ठीक है। तो इन्हीं की याद में बहुत सारी चीजें की जा रही है। तो सेन वार्न जो है, इनकी याद में ऑस्ट्रेलिया ने एक ईयर का जो ईयरली अवार्ड दिया जाता है उसका नाम चेंज करने की घोषणा की हुई है। सेन वार्न को भी ये अवार्ड मिल चुका था, test player of the year का अवार्ड, जिसका नाम अब बदला जाएगा। इनको 2006 में मिला हुआ था, ठीक है। 2005 में रिकॉर्ड 40 विकेट लिए थे, तो इस वजह से 2006 में ये test player of the year का अवार्ड दिया गया था और अब ये अवार्ड इनके नाम पर होगा, पुरुष test player of the year का अवार्ड, ठीक है। सेन वार्न के बारे में बात करें तो 15 वर्षों के क्रिकेट करियर में इन्होंने 145 मैचों में 708 विकेट चटकाए थे। अगला, एफएसएसएआई ने कहां पर कहां के जेल खाने की गुणवत्ता के लिए पांच स्टार या कहें फाइव स्टार रेटिंग दी? तो दोस्तों food safety and security authority of India, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने शुरुआत में बात करा हुआ था, इसने अभी हाल ही में बुलंदशहर की जेल को खाने की गुणवत्ता के लिए फाइव स्टार रेटिंग दी हुई है। ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलते होंगे अक्सर। अब की अभी दो तीन महीने पहले भी मैंने कवर कराया था ऐसे, ठीक है, कि होता क्या है ना कि जो ह्यूमन राइट्स वाले हैं या बाकी जो लोग हैं वो लोग ये भी मुद्दा उठाते हैं कि जेलों में कैदियों को क्वालिटी पूर्वक खाना मिले, मतलब ठीक ठाक खाना मिले, ठीक है, ऐसा ना हो कि उनके अधिकारों का हनन हो या फिर उनको बहुत ही खराब तरीके का खाना दिया जाए। तो इसके लिए एफएसएसएआई जो है ये समय समय पर चेकिंग करती है जेलों में, ठीक है, और उनको रेटिंग देती है, उसी हिसाब से उस जेल की गुणवत्ता परखी जाएगी। तो ईट राइट कैंपस के टर्म में इन्हें इन्होंने फाइव स्टार रेटिंग दिया हुआ है बुलंदशहर की जेलों को, ठीक है, याद रखेंगे आप। बाकी एफएसएसएआई के बारे में हम लोगों ने शुरुआत में पढ़ ही लिया सब कुछ, राजेश भूषण इसके अध्यक्ष हैं। तो ईट राइट कैंपस का टैग इसे मिला है और फाइव स्टार रेटिंग भी मिल चुकी है एफएसएसएआई के द्वारा। अगला, एनएचएआई के अध्यक्ष कौन बने? National highways authority of India के अध्यक्ष। इसके अध्यक्ष दोस्तों बन गए हैं संतोष कुमार यादव। ये इंपॉर्टेंट नियुक्ति है, national highways authority of India के अध्यक्ष पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो संतोष कुमार यादव जी नए अध्यक्ष बने। देखो अभी रिसेंटली बहुत सारे अध्यक्ष चेंज हुए, एक तो रेलवे बोर्ड के चेंज हो गए, यहाँ पर आप देखोगे national highways authority of India के चेंज हो गए, ठीक है, food safety and security authority of India के सीईओ चेंज हो गए, और भी बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, बड़ी बड़ी नियुक्तियां। नया साल भी आ रहा है तो नए नए नियुक्तियां भी होंगी। Santosh Yadav appointed NHAI chief सुभाषीष पांडा की जगह पर आए हुए हैं, ठीक है। तो अच्छा, एक चीज और, एक बनाए गए उपाध्यक्ष भी, कौन बनाए गए हैं? सुभाषीष पांडा, ये दिल्ली विकास प्राधिकरण के बना दिए गए उपाध्यक्ष। और यूपी कैडर के उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस संतोष कुमार यादव ये बना दिए गए हैं National Highways Authority of India के अध्यक्ष, जिसे हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। क्लियर? तो ये तो थी आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, डिटेल में लगी होगी, और अगर पसंद आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो प्लीज सपोर्ट करें चैनल को और चैनल को शेयर जरूर करें, ठीक है। शेयर अगर आप करोगे तो फिर इस चैनल को ग्रोथ मिलेगी और तेजी से, और हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करो, शेयर भी कर दिया करो, आप ही का चैनल है, इससे मोटिवेशन हमें मिलता है और मैं आपको अगले दिन और अच्छे अच्छे कंटेंट देने का प्रयास करता हूँ। तो प्लीज़ आप लोग लाइक और शेयर जरूर किया करो, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मतलब अगर आप में से कोई ऐसा है जो खुद थंबनेल बनाता है या फिर किसी को बनाने आता है, उसको आप जानते हैं, तो उनको इसके बारे में ज़रूर बताइएगा कि हमने सोचा हुआ है कि डेली करंट अफेयर का कोई एक सा थंबनेल ऐसा मिल जाए जिसको हम लोग चेंज करें, और थोड़ा सा एडवांस काफ़ी दिनों से सोचा भी जा रहा है इसके प्रति। तो अगर जो बना करके देता है जिसका थंबनेल पसंद आएगा तो उसको इधर से mjt की तरफ से थोड़ा प्राइज मनी भी दी जाएगी, थोड़ा बहुत, ठीक है, बहुत ज़्यादा तो नहीं कहूँगा लेकिन थोड़ा बहुत ज़रूर दिया जाएगा। और इसके अलावा आपको डेली करंट अफेयर का ऐसा बनाना है थंबनेल जैसे कि उसमें डेट हम चेंज कर सके और क्वेश्चन भी लिख सके, ठीक है। लोग थंबनेल बना करके व्हाट्सएप करना अपने अपने हिसाब से, जिसका पसंद आएगा बताया जाएगा, ठीक है। फिलहाल पीवी सिंधु ने कॉमनवेल्थ में गोल्ड मेडल जीत चुका है, जीता हुआ है और फीफा वर्ल्ड कप 2022 में गोल्डन बूट किलियन एम्बाप्पे को मिला है। आज क्या है क्वेश्चन, आज आपको बताना है किसके शासनकाल में पहली ट्रेन चलाई गई। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। दुनिया के बेस्ट फूड की लिस्ट में पहले स्थान पर कौन है, ये भी आपको बताना है। दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको जो भी पता होगा डिटेल में जरूर आंसर करना। इसकी क्विज पीडीएफ आपको mjt ऐप पर मिलेगी और टेलीग्राम पर वन लाइनर भी मिलेगा। वैसे तो अब हम लोग इंस्टाग्राम पर भी आ गए हैं, तो आप हमें वहां पर भी फॉलो कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।